हमारी आज की गाड़ियों में जो सीट बेल्ट वार्निंग आती है, वो काम कैसे करती है, वो मैं आपको बताता हूँ। तो जैसे ही हम 20 की स्पीड से ऊपर जाते हैं तो एक आवाज़ आप सुनते होंगे, टिंग टिंग टिंग, वो बजता ही रहता है, सात से आठ मिनट तक बजता है और वो इतना ज़ोर से बजता है और इरिटेट कर देता है सामने वाले को कि वो होता ही उसी पर्पज़ के लिए कि प्लीज़ आप सीट बेल्ट लगा लो। अब देखो इसका मैकेनिज्म क्या है कि को ड्राइवर सीट और ड्राइवर सीट के नीचे होते हैं लोड सेंसर और वो लोड सेंसर कुछ ऐसे काम करते हैं कि जैसे ही इस पर कुछ वज़न आता है, आप बैठोगे या यहाँ पे भारी सा कुछ सामान भी रख दो ना तो वो बजना शुरू हो जाता है क्योंकि वो डिटेक्ट कर लेता है कि यहाँ पे कुछ वज़न है। अब वो जैसे ही डिटेक्ट करता है वो ईसीयू सिस्टम को वहाँ पे सिग्नल देता है कि यहाँ पे कोई बैठा है और वो सिग्नल ईसीयू सिस्टम से दूसरी जगह जाता है यहाँ पे इस बकल में। अब वो ये डिटेक्ट करता है कि ये वाला जो पार्ट है वो इसके अंदर ऐसे है कि नहीं, अगर वो नहीं है तो फिर वो बीप बजना शुरू हो जाता है। भाई ऐसा कुछ इसका मैकेनिज्म है और सीट बेल्ट लगाओ और वो मनहूस आवाज़ को पहले बंद करो।